अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. I hope you are all doing well. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Kashees inspired eye makeup look. Sadiataimoor की ये आई लुक तो मैं रिक्रिएट करूंगी ही, साथ में ये थ्री डी ग्लिटर आप किस तरह से बना सकते हैं अगर आपके पास Kashees के ग्लिटर नहीं हैं तो इसके लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल करूंगी। फिल करने से पहले स्पूली ब्रश के साथ आईब्रोज़ को पहले अच्छे से कॉम्ब कर लें, फिर एक एंगल ब्रश पर डार्क ब्राउन और ब्लैक शेड दोनों को मिक्स करके अपनी आईब्रोज़ को मैं फिल करना स्टार्ट करूंगी। आईब्रोज़ में जो गैप है इनको मैं छोटे छोटे स्ट्रोक से फिल कर दूंगी। बिल्कुल भी आईब्रोज़ को ओवर ड्रा नहीं करना। फिल करने के बाद दोबारा से मैं स्पूली ब्रश के साथ आईब्रोज़ को अच्छे से कॉम्ब करूंगी ताकि जो मैंने शेड अप्लाई किया है वो आईब्रोज़ में अच्छे से ब्लेंड हो जाए और बिल्कुल भी फेक आईब्रोज़ ना लगे। अब एक छोटे फ्लैट ब्रश पर कंसीलर लेके आईब्रोज़ को मैं शेप दूंगी। अंडर आई आईलिड पर अप्लाई करने के बाद वेट ब्यूटी ब्लेंडर के साथ इसकी मैं ब्लेंडिंग करूंगी। ग्लैमरस फेस के कम्पैक्ट पाउडर के साथ इसे मैं सेट कर दूंगी। आपके पास कोई भी कम्पैक्ट पाउडर है, लूज़ पाउडर है, उसके साथ आप कंसीलर को सेट करते हैं। कंसीलर को सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि ये क्रीज ना करे। अब मैंने एक फ्लफ़ी ब्रश पर डार्क ब्राउन और पीच शेड दोनों को मिक्स करके एज अ ट्रांजिशन कलर इसे अपनी क्रीज में अप्लाई करूंगी। आउटर कॉर्नर पर मैंने स्कॉच टेप अप्लाई की है ताकि मैं जो भी शेड अप्लाई करूं वो टेप पर ही लगे, इसे बाद में मैं इजीली रिमूव कर दूंगी। इस तरह से आउटर कॉर्नर भी बिल्कुल भी मैसी नहीं होगा। अब दूसरा साफ फ्लफ़ी ब्रश लेके पीच और ब्राउन शेड के जो एजेस बन गए हैं इनको ब्लेंड करूंगी ताकि बिल्कुल स्मूथ आई लुक लगे। इसके बाद कॉपर मेटेलिक शेड लेके अपनी पूरी आईलिड पर इसे अप्लाई करूंगी। अब एक एंगल ब्रश पर ब्लैक शेड लेके आउटर कॉर्नर पर इस तरह मैं आईलाइनर की तरह अप्लाई कर दूंगी। बस आउटर कॉर्नर पर ही विंग बनाऊंगी, कंप्लीट आईलाइनर नहीं लगाना। उसी ब्रश पर मैं ब्राउन शेड लेके ब्लैक शेड को अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी। अब मैं टेप रिमूव करूंगी और देखें कितना प्यारा विंग बना है। जिनको आईलाइनर नहीं लगाना आता ये उनके लिए टिप है कि इस तरह टेप अप्लाई करके आईलाइनर लगाएं तो अच्छा सा विंग आईलाइनर लग जाएगा। यहाँ पर फ्लैट ब्रश पर कंसीलर लेके आउटर कॉर्नर को नीट किया और इसे फेस पाउडर के साथ मैं सेट कर दूंगी। अब ये डार्क पर्पल शेड लूँगी और इसे अपनी लोअर लैश लाइन के साथ अप्लाई करूँगी, बिल्कुल उसी तरह जैसे Sadiataimoor की आई मेकअप में लोअर लैश लाइन पर पर्पल शेड अप्लाई किया गया था। पर्पल शेड के जो एजेस बन गए हैं इसे फ्लफ़ी ब्रश के साथ मैं ब्लेंड कर दूंगी। अब एक पेंसिल ब्रश पर हाइलाइटर लेके ब्रो बोन और इनर कॉर्नर को हाईलाइट करूंगी। क्रीज में जो हाइलाइटर लग जाएगा इसे मैं फ्लफ़ी ब्रश के साथ डस्ट ऑफ कर दूंगी, वाइट आई पेंसिल अप्लाई करूंगी। अब ये मैं थ्री डी ग्लिटर अप्लाई करूंगी क्योंकि Kashees के जो ग्लिटर हैं उसमें सिल्वर, पर्पल और गोल्डन शेड्स थे, इसलिए मैं इन तीनों शेड को मिक्स करके फ्लैट ब्रश के साथ इस तरह से अपनी आईलिड पर इसे अप्लाई कर दूंगी। क्रीज में जो ग्लिटर लग जाएगा इसे मैं फ्लफ़ी ब्रश के साथ डस्ट ऑफ कर दूंगी। आई लैश कर्लर से आई लैशेज़ को कर्ल करूंगी। आई लैशेज़ को कर्ल करना इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम फेक आई लैशेज़ लगाते हैं इनमें हमारी रियल लैशेज़ अच्छे से मर्ज हो जाएँ और बिल्कुल भी अलहदा से नज़र ना आए। आई लैशेज़ कर्ल करने के बाद अपर और लोअर लैश लाइन पर मैंने मस्कारा अप्लाई किया है। उसके बाद मैंने आई लैशेज़ अप्लाई कर दी हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।